भारत की जनता की ओर से राश्ट संग के लिए शुबता उन्नाओं का संदेश लाया हूँ महासभा के 32 में अजिवेशन के अवसर पर मैं राश्ट संग में भारत की जड़ास्था को पुना गत्त करना चाहता हूँ जनता सरकार को शासन की बाग डोड संभाले केवल 6 मास हुए हैं पिर भी इतने अल्प समय में हमारी उपलब्धियां उन्लेख निया हैं भारत में मूलभूत मानव अधिकार पुना पृतिष्ठित हो गए हैं जिस भै और आतंत के वातावरं ने हमारे लोगों को घेर लिया था वो दूर हो गया है ऐसे समवई धानिक कदम उठाए जा रहे हैं जिनसे यह निजन सुनिश्चित हो जाए कि लोक तंत्रो बुनियादी आजादी का अब फिर कभी हनन नहीं होगा अध्यक्ष महोदय वसुद है वो कुटम मुकिम की परिकल्पना बहुत पुरानी है भारत में सदा से हमारा इस धाना में विश्वास रहा है कि सारा संसार एक परिवार है अनेकानेक प्रेऊनों और कष्टों के बाद सैख्ट राष्ट के रूप में इस वतन के अप्ताकार होने की संभावना है यहां मैं राष्टों की सद्टा और महत्ता के बारे में ने सोच रहा हूँ आम आदमी की पृतिष्ठा और प्रगती मेरे लिए कई अधिक महत्तु रखती है अंत्ता हमारी सफलताएं और असफलताएं केवल एक ही मापदंड से ना पी जानी चाहिए कि क्या हम पूरे मानव समाच वस्तुता हर नर नारी और बालक के लिए न्याएं और गरिमा की आश्वस्ती देने में प्रेत्म शीलें अफरीका में चनौती स्पष्ट है प्रश्ट ये है कि किसी जंता को स्वतंत्रता और सम्मान के साथ रहने का अनपरणी अधिकार है या रंगभेद में विश्वास रखने वाला अल्पमत किसी विशाल बहुमत पर हमेशा न्याए और दमन करता रहेगा निस्तंदेर रंगभेद के सभी रूपों का जड़ से उन्मूलन होना चाहिए गीत ने आगाता हूँ गीत ने आगाता हूँ तूटे हुए तारों से फूटे वासंति स्वर पत्थर की छाती में उलाया नव अंकुर जरे सब पीले पात कोयल की कुहुकुरात प्राची में अरुनिमा की रेख देख पाता हूँ गीत ने आगाता हूँ तूटे हुए सपनों की सुने कौन सिस्की अंतर को चीरवैथा पलको पर ठिट की हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ गीत ने आगाता हूँ गीत ने आगाता हूँ नमस्कार आज हम सेर करने जा रहे है बुरिवली में स्तित अटल स्मृती उद्यान की इस उद्यान में एक एक्जिबिशन सेंटर भी है इस एक्जिबिशन सेंटर के अंदर जाते ही आपको अटल जी की एक प्रतिमा दिखेगी अटल जी का जनम 25 दिसेंबर 1924 में गौलियर शहर में हुआ ये भारत के पहले प्रधान मंत्री है जो की भारतिय राश्रय कॉंग्रेस के ना होते हुए भी अपना कार्यकाल पूरा कर सके उनके पिताजी श्री कृष्ण बिहारी वाजपई ये एक स्कूल टीचर थे अटल जी ने अपना MA DAV कॉलेज कानपूर यहां से पूरा किया 1984 में अटल जी आरिया समाज के जनरल सेक्रेटरी बने 1949 में उन्होंने RSS में स्वयम सेवक की भूमी का स्विकारी थी 1947 के विभाजन के दंगलों के कारण उन्होंने अपनी लौ की पढ़ाई छोड़ दी और पत्री कारिता में काम करना शुरू कर दिया पंडित दिन दयल उपाद्या जी के अकबार जैसे की राष्टधर्मा पंच जन्या और स्वदेश और वीर अर्जुन के लिए वो लिखते थे 1951 में उन्होंने नई पार्टी भारतिय जनसंग के लिए काम करना शुरू किया ये उत्तर भारत के नाशनल सेकरेटरी बन गए 1957 की लोगसबा चुनाव में वो मतुरा से तो हार गए पर बलरामपूर से जीत गए वो उन्निस सो अड़सत में जनसंग के राश्ट्रे अध्धक्ष बने 1975 में इंदिरा गांधी जी द्वारा घोशित अपतकाल में उनको अरेस्ट किया गया फिर मुरारजी देशाई के नित्रुत्व में कई पार्टियों की गटभंदन से जन्दा पार्टी बनी और 1977 इलेक्शन्स जीत गई मुरारजी देशाई रदान मंत्री बने और अटलजी विदेश मंत्री इसी दोरान उन्होंने यूएन जन्रल असेंबली में हिंदी में स्पीच दी 1949 में जब मुरारजी देशाई और अटलजी ने इस्तिफा दे दिया तब जन्ता पार्टी नश्ट हो गई फिर 1980 में अटलजी के नित्रुत्वा में भारतिय जन्ता पार्टी बीजेपी स्तापना हुई और अटलजी उसके पहले अध्यक्षब ने 1984 में इंदिरा गांदी जी की हत्या के बाद कॉंग्रेस को चुनाव में बड़ी जीत हसिल हुई और बीजेपी को मात्र दो सीट्स मिले अटलजी कुल कई बार सांसद रह चुके है 1957 से लेके 1912 और 1967 से 1971 तक दोनों बार बलरामपूर से ग्वालियर में 1971 से 1977 तक न्यूदिली में 1977 से 1984 और आखिर में लकनों में 1991 से लेकर 2009 तक 24 डिसेंबर 2014 को अटलजी को भारत रत्न घोशित किया गया यहाँ इस बूत पर आपके मनपसंद का अटलजी का कोई भी भाशन आप सुन सकते हो आपको बस उसे स्वाइप करना है 1986 में लाल कृष्णा अडवानी जी बिजेपी के अध्यक्ष बने 1989 में बिजेपी को 86 सीट्स मिले और उन्होंने बीपी सिंग की घडबंदन को समर्तन दिया 1996 की चुनाव में फी करीबी मामला रहा और पीवी नर्सिमहराओ की इंडियन नेशनल कॉंग्रेस 1440 सीट्स जीती और अटल जी के नेत्रुत्व में बिजेपी जीती 161 सीट्स इस चुनाव की सबसे बड़ी पार्टी होने के कारण अटल जी को प्रदान मंत्रिपत की शपत लेने का अवसर मिला पर संख्या बल ना होने के कारण यह सरकार 13 दिन में ही गिर गई और अटल जी को इस्तिफा देना पड़ा उसके बाद 1996 और 1998 में दो युनाइटेट फ्रंट की सरकारे आई और अस्तिरता में गिर गई 1998 में NDA का गड़ बंदन हुआ और BJP के 182 सिट्स ठल जी फिर प्रदान मंत्री बने 17 एपरिल 1999 को जैलेलिता जी की पार्टी AIA-DMK के ने समर्थन निकालते ही उनकी सरकार 13 महिनों बाद फिर गिर गई इस सरकार की सबसे बड़ी सफलता थी जो पाच अंडरग्राउंड नुक्लियर टेस्स पुक्रन में किये गए इस सरकार के गिरने के बाद उनको केर टेकर गवर्मेंट के रूप में अपना प्रदान मंत्री पत जारी रखने मिला 26 में 1999 में कारगिल में ओपरेशन विजय की सुरवात हो गई तीन महिनों के इस यूद में भारत को शांदार जीत मिली इस यूद के बाद उक्टोबर 1999 की चुनाव में बीजेपी के नितरुतवक में एंडिये 543 में से 303 सेट्स जी थे और अटल जी इस बार फिर प्रदान मंत्री बन गए और इस बार अटल जी पूरे पात साल तक प्रदान मंत्री रहे 2003 से इंडिया का जीडिपी साथ तके से ज़्यादा ही हर साल रहा आपके सामने एक डिजिटल रखबण है और आपको एक तच्स्क्रीन डिवाइस दिया गया है आपसे कुल चार बहुचे जाएगे प्रश्ण और विकल रिजिटल दरपण और आपने टच्स्क्रीन डिवाइस दोगों पर प्रदरशित होगे प्रतेग प्रश्ण के बाद 15 सेकिंड के भीतर आपको सही उतर चुलना होगा और अपने टच्स्क्रीन पर कंफर्म बटन डबाकर इसकी पुष्टी करनी होगी अंग उस खिलाणी को दिया जाएगा जो सबसे कम समय में सही उतर चुलता है यारी यदि आप अपने प्रतिस्पर्दियों से पहले सही उतर की पुष्टी करते हैं तो आप सवाल जीट जाते हैं इस यात्रा में हमारे साथ होंगे एक बहुरी विशेश व्यक्ती जो प्रतिक प्रश्म के बार जब आपका उतर देने का समय समात हो जाएगा हमें सही उतर बताएगे साथी कई दिल्चस्ट किस से भी सुनाएगे नमस्का नमस्का आप सभी को मेरी बहुत साली शूंकाम नाए ये नहाँ आपका बहला सवाद आपका में सेदर कि नहीं अकम सा जिएक आपका दो सुनाएगा ये रखनी जाह करने हो जाएगे मेरे नाना का दर था वह बहुत प्यारे जिन थे प्यारे शेया था जो थे कि सीट्यक्तरा भाड़ा थाब वर्यारेAS Active एकोिल नियरे! मेला ढूमनि, क्थिस्ट थे निर छी अजसो छोर सोचा वगाना! नमश्कार नमश्कार मेरे प्यारे भाईयों बहनों और बच्चों आप सभी को मेरा साधर प्रणाम बहुत आर्सा हुआ आपसे यूँआन में सामने मिलकर संदो हजार पाच में स्वामा जी जीवन से निवरुद्वोने के बाद आपसे मुलाकात हो न सकी थी बिगर्दी तबिया थी